हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके साथ केवल JOA IT 817 के रिजल्ट से रिगार्डिंग बात करने आ गया हूँ। आपको पता है कि पिछले चार सालों से जो है ये भर्ती कोर्ट में या किसी अन्य कारणों से फंसी हुई है, जिसमें आपको पता है कि इसमें जो है कैंडिडेट कितने ज़्यादा हरास इस भर्ती में हो रहे हैं। और इसका जो कारण है, आपको पता है कि जितनी भी सरकारें आती हैं वो कुछ ना कुछ न्यू रूल्स बना करके या कुछ इस तरह से इस भर्ती को फंसा करके काफ़ी ज़्यादा टाइम इस भर्ती को हो चुका है, आपको पता है। इसलिए हम सभी जो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने JOA IT 817 का एग्ज़ाम क्लियर किया है या अन्य भी जो कोई हैं, इसीलिए सभी जो कैंडिडेट है अपने हक के लिए, अपने फ्यूचर के लिए आप सभी जो है विधानसभा सत्र जो है शीतकालीन सत्र आपके धर्मशाला में तपोवन में बैठ रहा है, उन्नीस से वो स्टार्ट होने वाला है। तो इसीलिए सभी जो कैंडिडेट है JOA IT 817 के वो विधानसभा चले ताकि आपका जो है रिजल्ट जल्दी निकाला जा सके। आपको 10 बजे विधानसभा परिसर के बाहर इकट्ठे होना है 20 दिसंबर 2023 को। आपको इसमें बता दें, हम आपको पाँच पॉइंट इसमें बताएंगे जिससे आपको पता लगेगा कि इस भर्ती में कितना डिले हो चुका है। जैसे कि हाई कोर्ट की जजमेंट आने के 45 दिनों के बाद भी कुछ नहीं हुआ है। ऐसा लग रहा है कि सरकार जानबूझकर इस भर्ती को डिले करना चाहती है। आप सभी को पता है कि इसकी जजमेंट आए हुए नवंबर में इसकी जजमेंट आई थी, तो नवंबर से आए हुए लगभग 45 दिन अब होने वाले हैं और अभी तक जो है इस रिज़ल्ट का कुछ भी नहीं हुआ है। आप सभी देख रहे हैं कि फ़ाइल कभी लॉ से फाइनेंस जा रही है, फाइनेंस से लॉ आ रही है, फिर आपको पता है कि इसी तरह से ये फ़ाइल को घुमाते रहेंगे और इस तरह से हमारे सिक्स मंथ और निकल जाएंगे। आपको पता है कि एक एक मंथ का कितना फ़र्क इसमें पड़ता है। और मेरे नोन में कई ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने लगभग ये बॉर्डर लाइन पे ये एग्ज़ाम पास किया था लगभग 44 की एज में, और आज उनकी एज जो है लगभग 47 हो चुकी है। तो आपको भी पता है कि कितना फ़र्क इसमें पड़ता है, हर साल आपका एक साल ख़त्म हो रहा है। तो आप देख सकते हैं पहले ही जो है इस भर्ती को काफ़ी लेट हो चुकी है ये भर्ती, और कई कैंडिडेट की जो आयु है वो आप देख सकते हैं कि 45 प्लस हो चुकी है। मेरे नोन में बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी हो चुकी है। सरकार से हम सभी, सरकार ने जो है हम सभी के चार साल बर्बाद कर दिए हैं और अभी और भी करना चाहते हैं। इसलिए अपने हक के लिए सभी कैंडिडेट जो है एक बार फिर धर्मशाला चलें ताकि जो है इसका रिजल्ट हमें जल्दी निकाला जा सके, ताकि सरकार से हम ये डिमांड कर सके कि कौन सी एजेंसी जो है इसका रिजल्ट जल्दी निकाल सकती है। जैसे कि आपको पता है कि हमीरपुर चयन आयोग जो है भंग हो चुका है, लेकिन जो है एचपी राजकीय जो चयन आयोग बनाया गया है वहाँ से भी ये रिज़ल्ट निकाला जा सकता है। कुछ ईमानदार जो स्टाफ रहता है उनको डिप्यूट करके इस रिज़ल्ट को जल्दी निकाला जा सकता है, क्योंकि आपको पता है कि ऑलरेडी वहाँ पर हमीरपुर में बिल्डिंग बनी हुई है, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ से भी ये रिज़ल्ट कंपाइल हो सकता है। तो हम सरकार से यही डिमांड करेंगे कि ये रिज़ल्ट जो है जल्दी से जल्दी एक मंथ के अंदर अंदर जारी किया जाए। आपको पता है कि इस रिज़ल्ट जो ये रिज़ल्ट है लगभग कंपाइल ही है, बस इसमें कुछ फॉर्मेलिटीज़ रहती है, जैसे कि विजिलेंस में जो ये रिज़ल्ट फंसा है सीएम साहब के कहने पर जो है विजिलेंस इसमें जल्दी क्लियरिंग दे सकती है। अगर सीएम साहब चाहे तो कुछ क्या नहीं हो सकता। तो आप सभी से यही उम्मीद रहेगी कि आप सभी जो है तपोवन धर्मशाला आएँ और एक बार सरकार को अपना शक्ति प्रदर्शन दिखाएँ। और तीसरा है कि सभी कैंडिडेट की एक ही मांग इसमें रहेगी कि जो रिजल्ट है पूरा आठ सौ सतासठ पदों पर जारी हो, जिन्होंने मेहनत की है उनके साथ इतना बुरा क्यों हो रहा है। तो आपको पता है कि जो कल्प्रिट इसमें मिले हैं वो हमीरपुर चयन आयोग के जो स्टाफ थे उन्हीं की ही कल्प्रिट उसमें मिले हैं। जैसे कि इसमें जो एक ड्राइवर वहाँ पर रहते हैं उन्होंने JOIT की परीक्षा पास की है और एक वहाँ पर प्यून है जिन्होंने अपनी सिस्टर के लिए ये एग्ज़ाम क्लियर किया है और एक आपको पता है कि ढाबे वाला जो वहाँ पर रहता है उसने अपनी वाइफ के लिए ये एग्ज़ाम क्लियर किया है। तो इसमें बेगुनाह जो जितने भी कैंडिडेट है उनके साथ तो अन्याय हो रहा है और लगभग चार पाँच कैंडिडेट है जिनके जिन्होंने ये पेपर लीक किए हैं, जिन्होंने ये पेपर ख़रीदे हैं। तो उसके कारण जो है लगभग सारे चार पाँच हज़ार कैंडिडेट है वो सारे सफ़र कर रहे हैं। तो इसीलिए आप अपने हक के लिए ज़रूर एक बार सभी कैंडिडेट आएँ, ये लास्ट प्रयास हमारा रहेगा रिज़ल्ट निकालने को रिगार्डिंग। और कमीशन, आपको पता है कि एक कमीशन को पास करने के लिए कई सालों की मेहनत लगती है। आप सभी को ये पता होगा कि आपने किस तरह से एग्ज़ाम पास किया है कि हमने भी लगभग चार पाँच पाँच साल लाइब्रेरियों में बैठ करके लगभग तब जाके जो है कमीशन पास होता है। कोई एक दिन या एक मंथ में कमीशन पास नहीं होता। आप सभी कैंडिडेट जानते हैं कि कितनी मेहनत जो है एक कमीशन को पास करने में लगती है। तो इसीलिए आप सभी जो कैंडिडेट है, जितने भी JOIT या अदर जितने भी पोस्ट कोड्स है वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। सभी इसमें आएँ, अपना शक्ति प्रदर्शन जो है सरकार को दिखाएं कि युवा पिछले एक साल से जो शांत बैठा है वो क्या कर सकता है। तो इसीलिए सभी कैंडिडेट से ये गुजारिश रहेगी कि आप तपोवन जो धर्मशाला में 19 तारीख से जो सेशन बैठ रहा है, हम 20 तारीख को जो है अपना शक्ति प्रदर्शन सरकार के सामने करेंगे कि इसीलिए जल्दी से जल्दी जो है कमीशन को बनाया जाए और जितने भी pending Result फंसे हैं उनको जल्दी निकाला जाए। खास करके JOIT 817 का तो लगभग चार साल से रिजल्ट फंसा हुआ है, 2019 से ये भर्ती चली हुई है और आज लगभग आपके 23 ख़त्म होने को है, 24 आने को है, लगभग चार साल से इस भर्ती को हो चुके हैं। अब इसका रिजल्ट जो है विद इन कोर्ट के जो है सुप्रीम कोर्ट के जो है तीन मंथ के अंदर आ जाना चाहिए, जिसमें से पैंतालीस दिन आपको पता है कि ख़त्म हो चुके हैं। अब आपको पता है पैंतालीस दिन बचे हैं कि इसमें पैंतालीस दिनों में गवर्नमेंट क्या करती है। तो हमें यही अब गवर्नमेंट से उम्मीद रहेगी कि जल्दी से जल्दी इसका रिज़ल्ट आउट किया जाए। और आप देख सकते हैं कि इसमें हमें जो चाहते हैं कि इसमें पूरे आठ सौ जो सॉरी अठारह सौ सतासठ पदों पर ये भर्ती कंक्लूड होनी चाहिए। और आप इसमें देख सकते हैं कि जनरल के जब इसमें पद निकले थे 702 पद थे और ईडब्ल्यूएस के दो और general ward of freedom fighter के चौबीस और एस सी यू आर के जो है तीन सौ तिरपन पद थे और S C B P L के फिफ्टी फोर पद थे और S C ward of freedom fighter के तेरह पद थे और S C ward of ex serviceman के एक पद थे और एस टी यू आर के सत्तर पद थे और S T B P L के अठारह और S T ward of freedom fighter के एक था और O B C you are का तीन सौ चार थे और O B C B P L के सिक्सटी टू और O B C ward of freedom fighter के इसमें छः पद थे। तो जब स्टार्टिंग में ये भर्ती निकली थी तो उस समय जो है इसमें एटीन सिक्सटी नाइन पद थे, लेकिन बाद में कॉरिजेंडम जो निकाल करके जो है दो पद को इसमें कम किया गया था, एक शायद जनरल से रह, रहेगा तो जनरल की 701 पदों पर यह भर्ती होनी है। आप देख सकते हैं कि हिमाचल के इतिहास में ये पहली इतनी बड़ी भर्ती है जिसमें एक साथ जो है हिमाचल प्रदेश को इतने ज़्यादा बाबू मिलने वाले हैं। और आपको मैं बता दूं, मैं खुद एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अभी जॉब कर रहा हूँ, वहाँ पर आपको पता है कि क्लरिकल स्टाफ की इतनी ज़्यादा कमी डिपार्टमेंट्स में है कि आपको वहाँ पर जो काम लेना पड़ रहा है वो किसी एक ही आदमी जो वहाँ पर रेगुलर है उससे लगभग चार पांच आदमियों का काम लेना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि इतनी ज़्यादा जो है शॉर्टेज आपके पास स्टाफ की रहे, हो रही है। तो जल्दी ही सरकार इस रिज़ल्ट को जारी करके जो है सभी जो कैंडिडेट को है नियुक्ति पत्र जारी करे। तो यही सबसे उम्मीद रहेगी, कैंडिडेट से उम्मीद रहेगी JOA IT 817 के कि वो तपोवन हमीर जो धर्मशाला में है वहाँ पर ज़रूर विधानसभा आए और अपना शक्ति प्रदर्शन सरकार को दिखाए, ताकि सरकार जल्दी इसके रिजल्ट पर कुछ करे। धन्यवाद। आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।